आज मैं लेके आई हूँ आपके लिए बहुत ही इजी और टेस्टी नाश्ते की रेसिपी। गेहूँ के आटे और चने की दाल से बनेगा। मैगी से भी आसान है बनाना। तो शुरू करते हैं। यहाँ पर लिया मैंने भिगोया हुआ चना का दाल 1 कप, इसे मिक्सी के जार में हम डाल लेंगे और डाल लेंगे हरी मिर्च टेस्ट के अकॉर्डिंग। चार से पाँच मैंने मिर्च डाला है। एक इंच का टुकड़ा अदरक का और आधी चम्मच साबुत जीरा और तीन से चार कलियाँ लहसुन की। और डालेंगे इसमें थोड़ा सा पानी और पीस करके मिक्सिंग बाउल में डाल लेंगे। और फिर इसमें डाल लेंगे थोड़ी सी सब्जियाँ। कटा हुआ शिमला मिर्च डाला है मैंने दो चम्मच, एक मीडियम साइज़ का कटा हुआ प्याज, ग्रेट किया हुआ एक मीडियम साइज़ का गाजर और यहाँ पर लिए है पत्ता गोभी बिल्कुल बारीक कटा हुआ तीन से चार चम्मच और एक छोटा चम्मच डाल देंगे अजवाइन और चाट मसाला डाल देंगे एक छोटा चम्मच, आधी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च और एक कप गेहूं का आटा। टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालेंगे, यानी कि एक छोटा चम्मच, एक चम्मच रिफाइंड ऑयल डालेंगे और डालेंगे पानी, नॉर्मल पानी डाल लेंगे। थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटे का घोल तैयार कर लेंगे, जैसे हम डोसा के लिए बनाते हैं। बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना है, गाढ़ा नहीं रखना है और बहुत ज़्यादा इसमें पानी डाल करके पतला नहीं करना है और अच्छे से इसे घोल लेंगे। इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए, नमक टेस्ट करके देख लेना। और घोल यहाँ पर तैयार है। इसमें डाल देते हैं कटा हुआ धनिया का पत्ता। आप चाहे तो कड़ी लीव्स भी, कड़ी पत्ते भी डाल सकते हैं। तवा यहाँ पर गर्म हो चुका है, इस पर एक या डेढ़ करछी डाल देंगे और इस तरीके से हम फैला देंगे। गैस का फ्लेम धीमा रखना। तवे पर मैंने तेल नहीं लगाया है क्योंकि नॉनस्टिक का तवा है। नॉर्मल तवा पर बनाते हैं तो तेल से चिकना कर लेंगे। और यहाँ पर अब मैं आधी चम्मच इसमें तेल डाल रही हूँ, तेल या घी डाल लेंगे। ढक्कन लगा करके इसे एक से डेढ़ मिनट छोड़ देंगे। अब ढक्कन को हटा देते हैं। एक तरफ से पक गया है, दूसरी तरफ इसे पलट लेंगे। गेहूं के आटे से जब कोई चीज़ बनाते हैं तो इसमें सोडा नहीं डालना। सोडा डालेंगे तो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा, फिर पलटेंगे तो टूट जाएगा। दूसरी तरफ पलट करके फिर से ढक्कन लगा करके एक से डेढ़ मिनट पका लेंगे। अब यहाँ पर पक करके चीला तैयार हो गया है। तो aate ka cheela इस तरीके से बनाना बहुत जल्दी बनेगा और हेल्दी भी बनेगा। ढेर सारी सब्जियाँ और गेहूं का आटा, बच्चे बड़े सबको पसंद आएगा। तो एक और बना करके मैं दिखाती हूँ। और इतना इजी है बनाना, इसे कोई भी बना ले, बच्चा भी बना लेगा। और यहाँ पर दूसरा भी पक करके तैयार है। अब इसे भी निकाल लेंगे और इसी तरीके से जल्दी जल्दी ढेर सारा हम चीला बना करके तैयार कर लेंगे। तो है ना asan nasta और इजी तरीके से बनने वाला, हेल्दी भी ढेर सारी सब्जियों के साथ। तो यहाँ पर मैंने नाश्ता बना करके तैयार कर लिया है। चाहे घर में खाए, सुबह के भागदौड़ में बहुत ही आसान रहता है ये बनाना, या फिर बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं। तो कैसी लगी ये रेसिपी कमेंट बॉक्स में अपने विचार शेयर करना। नमस्कार।